छठा अध्याय, सप्ताह यग्य की विधी श्री सनकादी कहते हैं, नारज जी, अब हम आपको सप्ताह श्रमन की विधी बताते हैं यह विधी प्रायह लोगों की सहायता और धन से साध्य कही गई है पहले तो यतन पूर्वक जोतिशी को बुला कर मुहुर्त पूछना चाहिए तथा विवाह के लिए जिस प्रकार धन का प्रवन्द किया जाता है उस प्रकार ही धन की विवस्था इसके लिए करनी चाहिए कथा आरंब करने में भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, आशाड़ और शामण ये च्छ महीने श्रोताओं के लिए मोक्ष की प्राप्ति के कारण है देवर्षे इन महीनों में भी भद्रा, विती, पात, आदि, कुयोगों को सर्वता त्याग देना चाहिए तथा दूसरे लोग जो उच्छाही हों उन्हें अपना सहायक बना लेना चाहिए फिर प्रयत्न करके देश देशानतरों में यह समवाद भेजना चाहिए कि यहां कथा होगी सब लोगों को सब परिवार पधारना चाहिए इस्त्री और शुद्रादी भगवत कथा एवं संकीरतन से दूर पढ़ गए हैं उनको भी सूचना हो जाए ऐसा प्रबंध करना चाहिए देश देश में जो विरक्त वैश्नव और हर कीरतन के प्रेमी हों उनके पास निमंत्रन पत्र अवश्य भेजें उसे लिखने की विधी स्प्रकार बताई गई है महानुभावो यहां साथ दिन तक सत्पुरुषों का बड़ा दुरलभ समागम रहेगा और अपूर्व रस्मई श्री मत भागवत की कथा होगी आप लोग भगवद रस्के रसिक हैं अतह श्री भागवता मृत का पान करने के लिए प्रेम पूर्वक श्री ग्रही पधारने की क्रिपा करें यदि आपको विशेश अवकास न हो तो भी एक दिन के लिए तो अवश्य ही क्रिपा करनी चाहिए क्योंकि यहां कातो एक छण भी अत्यन्त दुरलभ है इस प्रकार विनय पूर्वक उन्हें निमंत्रित करें और जो लोग आएं उनके लिए यतोचित निवासस्थान का प्रबंध करें कथा का श्रवण किसी तीर्थ में वन में अथवा अपने घर पर भी अच्छा माना गया है जहां लंबा चोड़ा मैदान हो वहीं कथास्थल रखना चाहिए भूमी का शोधन, मारजन और लेपन करके रंग बिरंगी धातुओं से चौक पूरे घर की सारी सामगरी उठा कर एक कोने में रख दे पांच दिन पहले से ही यतन पूर्वक बहुत से बिछाने के वस्त्र एकत्र कर ले तथा केले के खंभों से सुशोभित एक उंचा मंडप तयार कराए उसे सब और फल, पुष्प, पत्र और चंदोवे से अलंकृत करे तथा चारों और जंडियां लगाकर तरह तरह के सामानों से सजा दे उस मंडप में कुछ उंचाई पर साथ विशाल लोकों की कलपना करे और उनमें विरक्त ब्राम्वनों को बुला बुला कर बैठाए आगे की ओर उनके लिए वहां यतोचित आसन तयार रखे इनके पीछे वक्ता के लिए भी एक दिव्य सिंहासन का प्रवंद करे यदि वक्ता का मुख उत्तर की ओर रहे तो श्रोता पूर्वा भिमुख होकर बैठे और यदि वक्ता पूर्वा भिमुख रहे तो श्रोता को उत्तर की ओर मुख करके बैठना चाहिए अथवा वक्ता और श्रोता को पूरों मुख होकर बैठना चाहिए देश काल आधी को जानने वाले महानुभावों ने श्रोता के लिए ऐसा ही नियम बताया है जो वेद शास्त्र की स्पष्ट व्याख्या करने में समर्थ हो तरह तरह के दृष्टांत दे सकता हो तथा विवेकी और अत्तन्त निस्प्रिय हो ऐसे विरक्त और विश्न भक्त ब्राम्मन को वक्ता बनाना चाहिए श्रीमत भागवत के प्रवचन में ऐसे लोगों को नियुक्त नहीं करना चाहिए जो पंडित होने पर भी अनेक धर्मों के चक्कर में पड़े हुए इस्त्री लंपट एवं पाखंड के प्रचारक हों वक्ता के पास ही उसकी सहायता के लिए एक वैसा ही विद्वान और स्थापित करना चाहिए वह भी सब प्रकार के संशयों की निवरित्ति करने में समर्थ और लोगों को समझाने में कुशल हो कथा प्रारम्व के दिन से एक दिन पूर्व व्रत ग्रहन करने के लिए वक्ता को शोर करा लेना चाहिए तथा अरुणोदय के समय शोच से निवरित्त होकर अच्छी तर अस्नान करे और संध्यादी अपने नित्त कर्मों को संख्षेप से समाप्त करके कथा के विघ्णों की निवरित्त के लिए गणेश जी का पूजन करे तदनंतर पित्र गण का तरपन कर पूर्व पापों की शुद्ध के लिए प्रायस्चित करे और एक मंडल बना कर उसमें श्री हरी को स्थापित करे फिर भगवान श्री कृष्ण को लक्ष करके मंत्रो चारण पूर्वक क्रमशह शोडशो पचारविदी से पूजन करे और उसके पश्चात प्रदक्षिना तथा नमस्काराधिकर इस प्रकारिस्तुति करे करुणा निधान मैं संसार सागर में डूबा हुआ और बड़ा दीन हूँ करमों के मोह रूपी ग्राह ने मुझे पकड़ रखा है आप इस संसार सागर से मेरा उध्धार कीजिए इसके पश्चात धूप दीप आधि सामग्रियों से श्रीमत भागवत की भी बड़े उच्साह और प्रीति पूर्वक विधिविधान से पूजा करे फिर पुस्तक के आगे नारियल रखकर नमस्कार करे और प्रसन्न चित्त से इस प्रकारिस्तुति करे श्रीमत भागवत के रूप में आप साक्षात श्रीकृष्ण चंद्र ही विराजमान है नाथ मैंने भवसागर से छुटकारा पाने के लिए आपकी शरण ली है मेरा यह मनोरत आप बिना किसी विग्न बाधा के सांगो पांग पूरा करे केशव मैं आपका दास हूँ इस प्रकार दीन वचन कहकर फिर वक्ता का पूजन करे उसे सुन्दर वस्त्रा भूशणों से विभूशित करे और फिर पूजा के पश्चात उसकी इस प्रकारिस्तुति करे शुक स्वरूप भगवन आप समझाने की कला में कुशल और सब शास्त्रों में पारंगत है कृपया इस कथा को प्रकाशित करके मेरा ज्यान दूर करे फिर अपने कल्यान के लिए प्रसनता पूर्वक उसके सामने नियम ग्रहन करे और साथ दिनों तक यथा शक्ति उसका पालन करे कथा में विग्ण नहो इसके लिए पांच ब्राम्वनों को और वरन करे वे द्वादशाक्षर मंत्र द्वारा भगवान के नामों का जब करे फिर ब्राम्वन अन्य विष्णु भक्त एवं कीरतन करने वालों को नमस्कार करके उनकी पूजा करे और उनकी आज्या पाकर स्वयम भी आसन पर बैठ जाए जो पुरुष, लोक, संपत्ति, धन, घर और पुत्रादी की चिंता छोड़कर शुद्चित्र से केवल कथा में ही ध्यान रखता है, उसे इसके श्रमण का उत्तम फल मिलता है बुद्धिमान वक्ता को चाहिए कि सूरियोदय से कथा आरंब करके साड़े तीन पहर तक मध्धम स्वर से अच्छी तरह कथा बांचे दोपहर के समय दो घड़ी तक कथा बंद रखे उस समय कथा के प्रसंग के अनुसार वैश्नवों को भगवान के गुणों का खीरतन करना चाहिए विर्थ बाते नहीं करनी चाहिए कथा के समय मल मूत्र के वेग को काबू में रखने के लिए अलपा हार सुखकारी होता है इसलिए श्रोता केवल एक ही समय हविश्यान भोजन करे यदि शक्ति हो तो सातों दिन निराहार रहकर कथा सुने अथवा केवल घी या दूद पीकर सुख पूरवक्ष रवन करे अथवा फलाहार या एक समय ही भोजन करे जिससे जैसा नियम सुभीते से सद सके उसी को कथा श्रवन के लिए ग्रहन करे मैं तो उपवास की अपेक्षा भोजन करना अच्छा समझता हूँ यदि वह कथा श्रवन में सहायक हो यदि उपवास से श्रवन में बाधा पहुँचती हो तो वह किसी काम का नहीं नारज जी नियम से सप्ताह सुनने वाले पूरशों के नियम सुनिये विश्नु भक्त की दीक्षा से रहित पूरुष कथा श्रमन का अधिकारी नहीं है जो पूरुष नियम से कथा सुने उसे ब्रह्म चर्य से रहना भूमी पर सोना और नित्य प्रती कथा समाप्त होने पर पत्तल में भोजन करना चाहिए डाल, मधु, तेल, गरिष्ठ अन, भावदूशित पदार्थ और बासी अन, इनका उसे सरवदा ही द्याग करना चाहिए काम, क्रोध, मद, मान, मत्सर, लोब, दम्भ, मोह और द्वेश को तो अपने पास भी नहीं फटकने देना चाहिए वह वेद, वैश्नव, ब्राह्मन, गुरु, गो सेवक, तथा इस्त्री, राजा और महा पुरुषों की निंदा से भी बचे नियम से कथा सुनने वाले पुरुष को रजस्वला इस्त्री, अंत्यज, मलेच, पतित, गायत्री, हीन, द्विज, ब्राह्मनों से द्वेश करने वाले तथा वेद को न मानने वाले पुरुषों से बात नहीं करनी चाहिए सर्वदा सत्य, शौच, दया, मौन, सरलता, विनय और उदारता का बरताव करना चाहिए धनहीन, छैरोगी, किसी अन्य रोग से पीडित, भाग्यहीन, पापी, पुत्रहीन और मुमुक्षु भी यह कथा श्रमन करे जिस इस्त्री का रजोदर्शन रुख गया हो, जिसके एक ही संतान होकर रह गई हो, जो बांज हो, जिसकी संतान होकर मर जाती हो, अथवा जिसका गर्भ गिर जाता हो, वह यत्न पूरुवक इस कथा को सुने यह सब यदि विधिवत कथा सुने, तो इन्हें अक्षय फल की प्राप्ति हो सकती है, यह अत्युत्तम दिव्य तथा करोणों यग्यों का फल देने वाली है, इस प्रकार इस व्रत की विधियों का पालन करके फिर उद्यापन करें, जिन्हें इसके विशेश फल की चाहो, वे जन्मास्टमी व्रत के समान ही इस कथा व्रत का उद्यापन करें, किन्तु जो भगवान के अकिंचन भक्त हैं, उनके लिए उद्यापन का कोई आग्रह नहीं है, वे श्रमण से ही पवित्र हैं, क्योंकि वे तो निश्काम भगवत भक्त हैं, इस प्रकार जब सप्ताह यग्य समाप्त हो जाए, तब श्रोताओं को अत्यन्त भक्ती पूरवक्त पुस्तक और वक्ता की पूजा करनी चाहिए, फिर वक्ता श्रोताओं को प्रसाद, तुलसी और प्रसादी मालाएं दे, तथा सब लोग म्रिदंग और झांच की मनोहर ध्वनी से सुन्दर कीरतन क करें, जैजैकार, नमसकार और शंक ध्वनी का घोश कराए, तथा ब्राह्मन और याचकों को धन और अन दे, श्रोता विरक्त हो तो कर्म की शान्ति के लिए दूसरे दिन गीता पाठ करे, ग्रिहस्त हो तो हवन करे, उस हवन में दशम सकंद का एक एक श्लोक पढ़कर काग्रचित से गायत्री मंत्र द्वारा हवन करे, क्योंकि तत्वताह यह महापुरान गायत्री स्वरूप ही है, होम करने की शक्ति नहो, तो उसका फल प्राप्त करने के लिए ब्राह्मनों को हवन सामगरी दान करे, तथा नाना प्रकार की तुठियों को दूर करने के उसके दोशों की शान्ति के लिए विश्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। उससे सभी कर्म सफल हो जाते हैं क्योंकि कोई भी कर्म इससे बढ़कर नहीं है। फिर बारह ब्रामणों को खीर और मधुआदी उत्तम-उत्तम पदार्थ खिलाए तथा व्रत की पूर्थ के लिए गव और सुवर्ण का दान करें। सामर्थ्य हो तो तीन तोले सोने का एक सिंहासन बनवाए। उस पर सुन्दर अक्षरों में लिखी हुई श्री मध्भागवत की पोथी रख कर। उसकी आवाह नादी विविध उप्चारों से पूजा करे और फिर जिते इंद्रिय आचार्य को उसका वस्त्र, आभूशन एवं गंधादी से पूजन कर दक्षिना के सहित समर्पन कर दे। यो करने से वह बुद्धिमान दाता जन्म मरण के बंधनों से मुक्त हो जाता है। यह सबताह पारायन की विधी सब पापों की निवृत्ति करने वाली है। इसका इस प्रकार ठीक ठीक पालन करने से यह मंगल में भागवत पुरान अभीष्ट फल प्रदान करता है तथा अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष चारों की प्राप्ति का साधन हो जाता है इसमें संदेह नहीं। सनकादी कहते हैं नारज जी इस प्रकार तुम्हे या सबताह श्रवन की विधी हमने पूरी-पूरी सुना दी। अब और क्या सुनना चाहते हो। इस श्रीमत भागवत से भोग और मोक्ष दोनों ही हाथ लग जाते हैं। सूत जी कहते हैं शौनक जी यों कहकर महामुन संकादी ने एक सबताह तक विधी-पूर्वक इस सर्वपापनाशिनी परम पवित्र तथा भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली भागवत कथा का प्रवचन किया। सब प्रा ज्यान, वैराग्य और भक्ति को बड़ी पुष्ट मिली और वे तीनों एकदम तरुण होकर सब जीवों का चित्त अपनी और आकरशित करने लगे। अपना मनोरत पूरा होने से नारद जी को भी बड़ी प्रसनता हुई। उनके सारे शरीर में रोमांच हो आया और वे पर पूर्मानंद से पूर्ण हो गए। इस प्रकार कथा श्रमन कर भगवान के प्यारे नारद जी हाथ जोड़कर प्रेम गदगदवानी से सनकाजी से कहने लगे। नारद जी ने कहा मैं धन्य हूँ। आप लोगों ने करुणा करके मुझे बड़ा ही अनुग्रिहीत किया है आज मुझे सर्व पापहारी भगवान श्री हरी की प्राप्ती हो गई। तपोधनों मैं श्री मदभागवत श्रमन को ही सब धर्मों से श्रेष्ठ मानता हूँ। क्योंकि इसके श्रमन से वैकुंध विहारी श्री कृष्ण की प्राप्ती होती है। सूत जी कहते हैं शौनक जी वैश्नव श्रेष्ट नारत जी योग कह ही रहे थे कि वहां घूमते फिरते योगेश्वर शुकदेव जी आ गए कथा समाप्त होते ही व्यासनंदन श्री शुकदेव जी वहां पधारे सोलह वर्ष की सी आयू आत्मलाब से पूर्ण ज्यान रूपी महासागर का समवर्धन करने के लिए चन्रमा के समान वे प्रेम से धीरे धीरे श्री मदभागवत का पाठ कर रहे थे परमतेजस्वी शुकदेव जी को देखकर सारे सभासद जटपट खड़े हो गए और उन्हें एक उचे आसन पर बैठाया फिर देवर्षी नारज जी ने उनका प्रेम पूर्वक पूजन किया उन्होंने सुख पूर्वक बैठ कर कहा आप लोग मेरी निर्मल वानी सुनिए श्री शुकदेव जी बोले रसिक एवं भावुक जन यह श्री मदभागवत वेद रूप कल्प व्रिक्ष का परिपक्व फल है श्री शुकदेव रूप शुक के मुख का संयोग होने से अम्रित रस से परिपूर्ण है यह रस ही रस है इसमें न छिलका है न गुठली यह इसी लोक में सुलब है जब तक शरीर में चेतना रहे तब तक आप लोग बार बार इसका पान करें महामुनिव्यास देव ने श्रीमत भागवत महापुरान की रचना की है इसमें निश्कपट निश्काम परमधर्म का निरूपन है इसमें शुद्धान्तह करण सत्पुरुषों के जानने योग्य कल्यानकारी वास्तविक वस्तुका वरणन है जिससे तीनों तापों की शान्ती होती है इसका आच्रे लेने पर दूसरे शास्त्र अथवा साधन की आवश्यक्ता नहीं रहती जब कभी पुन्यात्मा पुरुष इसके श्रमन की इच्छा करते हैं तभी इश्वर अविलंब उनके हिरदय में अवरुद्ध हो जाता है यह भागवत पुराणों का तिलक और वैश्नवों का धन है इसमें परमहंसों के प्राप्य विशुद्ध ज्यान का ही वरणन किया गया है तथा ज्यान वैराग्य और भक्ति के सहित निवरित्ति मार्ग को प्रकाशित किया गया है जो पुरुष भक्ति पूर्वक इसके श्रमन पठन और मनन में तक पर रहता है वह मुक्त हो जाता है यह रस स्वर्ग लोग सत्य लोग कैलास और वैकुंठ में भी नहीं है इसलिए भाग्यवान शोताओ तुम इसका खूप पान करो इसे कभी मत छोड़ो मत छोड़ो सूत जी कहते हैं श्री शुक्रेव जी इस प्रकार कैह ही रहे थे के उस सभा के बीचों बीच प्रलाद, बली, उधव और अरजुन आदि पार्षदों के सहित साक्षात श्री हरी प्रकट हो गए तब देवर्शी नारद ने भगवान और उनके भक्तों की ये थोचित पूजा की भगवान को प्रसन देखकर देवर्शी ने उन्हें एक विशाल सिंहासन पर बैठा दिया और सब लोग उनके सामने संकीरतन करने लगे उस कीरतन को देखने के लिए श्री पार्वती जी के सहित महादेव जी और ब्रह्मा जी भी आए कीरतन आरंब हुआ प्रलाज जी तो चंचल गती होने के कारण करताल बजाने लगे उद्धव जी ने जाँजें उठा ली देवर्शी नारद वीणा की धोनी करने लगे स्वर्विज्यान में कुशल होने के कारण अर्जुन राग अलापने लगे इंद्र ने मृदंग बजाना अरंब किया सनकादी बीच बीच में जैगोश करने लगे और इन सब के आगे शुकदेव जी तरह तरह की सरस अंग भंगी करके भाव बताने लगे इन सब के बीच में परमतेजस्वी भक्ति ज्ञान और वैराग्य नटों के समान नाचने लगे ऐसा अलोकिक कीरतन देखकर भगवान प्रसन्न हो गए और इस प्रकार कहने लगे मैं तुम्हारी इस कथा और कीरतन से बहुत प्रसन्न हूँ तुम्हारे भक्ति भाव ने इस समय मुझे अपने वश में कर लिया है अतह तुम लोग मुझसे वर मांगो भगवान के ये वचन सुनकर सब लोग बड़े प्रसन्न हुए और प्रेमारद्र चित्त से भगवान से कहने लगे भगवन हमारी यहा भिलाशा है कि भविष्य में भी जहां कहीं सप्ताह कथा हो वहां आप इन पार्षदों के सहित अवश्य पधारें हमारा यह मनुरत पूर्ण कर दीजिए भगवान तथास्त कहकर अंतरधान हो गए इसके पश्चाथ नारज जी ने भगवान तथा उनके पार्षदों के चरणों को लक्ष करके प्रणाम किया और फिर शुकदेव जी आदित पस्वियों को भी नमस्कार किया कथा मृत का पान करने से सब लोगों को बड़ा ही आनंद हुआ उनका सारा मोह नश्ठ हो गया फिर वे सब लोग अपने अपने स्थानों को चले गए उस समय शुकदेव जी ने भगति को उसके पुत्रों सहित अपने शास्त्र में स्थापित कर दिया इसी से भागवत का सेवन करने से श्री हरी वैश्णों के हदय में आविराजते हैं जो लोग दरिद्रता के दुख ज्वर की ज्वाला से दगध हो रहे हैं जिन्हें माया पिशाची ने रौन डाला है तथा जो संसार समुद्र में डूब रहे हैं उनका कल्यान करने के लिए श्री मद भागवत सिंधनाद कर रहा है शौनक जी ने पूछा सूत जी शुकदेव जी ने राजा परिक्षित को गोकरण ने धुन्दुकारी को और संकादी ने नारज जी को किस किस समय हगरंथ सुनाया था मेरा यह संशय दूर कीजिये सूत जी ने कहा भगवान शुरी क्रिष्ण के स्वर्हाम गमन के बाद कल्यूप के तीस वर्ष से कुछ अधिक बीत जाने पर भाद्रपद मास की शुकला नवमी को शुकदेव जी ने कथा आरंब की थी राजा परीक्षित के कथा सुनने के बाद कल्यूप के दो सो वर्ष बीत जाने पर आशाड मास की शुकला नवमी को गोकर्ण जी ने यह कथा सुनाई थी इसके पीछे कल्यूग के तीस वर्ष और निकल जाने पर कार्तिक शुकला नवमी से सनकादी ने कथा आरंब की थी निश्पाप शौनक जी आपने जो कुछ पूछा था उसका उत्तर मैंने आपको दे दिया इस कल्यूग में भागवत की कथा भवरोग की रामबान आउशदी है संतजन आप लोग आदर पूर्वक इस कथा मृत का पान कीजिए यह श्री कृष्ण को अत्यन्त प्रिय संपूर्ण पाकों का नाश करने वाला मुक्ति का एक मात्र कारण और भक्ति को बढ़ाने वाला है लोग में अन्य कल्यानकारी साधनों का विचार करने और तीर्थों का सेवन करने से क्या होगा अपने दूद को हाथ में पाच लिए देखकर यमराज उसके कान में कहते हैं देखो जो भगवान की कथा वारता में मत्त हो रहे हो उनसे दूर रहना मैं औरों को ही दंड देने की शक्ति रखता हूँ वैश्नवों को नहीं इस असार संसार में विशय रूप विश्की आसक्ति के कारण व्याकुल बुद्धिवाले पुरुषो अपने कल्यान के उद्देश से आधे खण के लिए भी इस शुक कथा रूप अनुपम सुधा का पान करो प्यारे भाईयो निंदित कथाओं से युक्त कुपत में व्यर्थ ही क्यों भटक रहे हो इस कथा के कान में प्रवेश करते ही मुक्ति हो जाती है इस बात के साक्षी राजा परिक्षित हैं श्री शुकदेव जी ने प्रेमरस के प्रवाह में इस्तिक होकर इस कथा को कहा थ इसका जिसके कंठ से संबंध हो जाता है वह वैकुंठ का स्वामी बन जाता है। शौनक जी मैंने अनेक शास्त्रों को देखकर आपको यह परम गोप्य रहस्य अभी अभी सुनाया है। सब शास्त्रों के सिध्धानतों का यही निचोड है। संसार में इस शुक शास्त्र से अधिक पवित्र और कोई वस्तु नहीं है। अतह आप लोग परमानंद की प्राप्ति के लिए इस द्वादश सकंध रूप रसका पान करें। जो पुरुष नियम पूर्वकिस कथा का भक्ति भाव से श्रमन करता है और जो शुद्धानतह करण भगवत भक्तों के सामने इसे सुनाता है। वे दोनों ही विदि का पूरा पूरा पालन करने के कारण इसका यथार्थ फल पाते हैं। उनके लिए ट्रिलोकी में कुछ भी असाध्य नहीं रह जाता।